दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel tuition Ghar official में। जैसा कि आप लोगों ने भी सरकारी रिजल्ट पे देख लिया होगा कि एक बहुत ही ज़बरदस्त वैकेंसी आप लोगों के सामने आ गई है। वो बिहार में इस वैकेंसी को देखा जा रहा है, ठीक है। सिविल कोर्ट की वैकेंसी है, ठीक है। यहाँ मैं आपको दिखा दूँ, बहुत ध्यान से देखिएगा। सिविल कोर्ट की ये वैकेंसी है और किस किस पोस्ट के लिए ये वैकेंसी आई हुई है उसको आप देख सकते हैं। बिहार में है, क्लर्क के लिए ये पोस्ट है। stenographer जो कि मेन चैनल जो डेडिकेटेड है stenographer की तरफ, उसको लेके भी ये वैकेंसी है। कोर्ट रीडर की है और peon की भी है। इसमें काफ़ी सारी सीटें हैं, बम्पर सीटें, ये आप कह सकते हैं कि बहुत सारी सीटें इसमें दी गई हैं। और अगर आप भी बिहार से हैं या भारत के किसी भी स्टेट से हैं, अगर आप stenographer की तैयारी करते हैं तो आप ज़रूर फॉर्म को भरिएगा, बिहार क्लर्क के लिए भी। आइए देखते हैं, सबसे पहली बात करते हैं कि ये जो फॉर्म आया हुआ कब से ये अप्लाई होगा और क्या इसकी फ़ीस वगैरह की क्या डेटें हैं, ठीक है। देखो इसमें क्या है, एप्लीकेशन जो शुरू होगा वो 20 तारीख से शुरू होगा, मतलब कि आज कितना तारीख है, आज के अकॉर्डिंग आप देखोगे लगभग आप देख सकते हो 6 से 7 दिन बाद, आज है 13 तारीख, तो 6-7 दिन में ये फॉर्म ओपन हो जाएगा, हर कोई फॉर्म फिल कर सकता है, ठीक है। लास्ट डेट अगले मंथ का है, 20 तारीख का, फिल तक करता रहेगा, ठीक है। दूसरी बात देखो, फ़ीस का लास्ट डेट का ये है, लेकिन अभी भी देखो फ़ीस के बारे में कोई डिटेल्स नहीं दी गई है, फ़ीस वगैरह क्या लिया जाएगा, ठीक है। तो ये चीज़ें अभी हिडन है, क्या फीसेस होंगी, क्या चार्जेस होंगे, वो सब हम लोग देखेंगे। अभी के लिए खुशखबरी यही है कि सरकारी रिजल्ट पे आप जाके इसको फिल भी कर सकते हो। देखो वेरियस पोस्ट के लिए ये चीज़ें हैं, आप देख सकते हो। एज क्राइटेरिया कितना रखा गया, 18 साल रखा गया, मिनिमम एज है, ठीक है। अब देखो इसमें और भी चीज़ें क्या है कि कितनी पोस्ट हैं, देख रहे हो ध्यान से अगर आप देखो कि कितने पोस्ट हैं तो बहुत ज़्यादा नंबर ऑफ सीटें हैं। देखो 7692 पोस्ट के लिए ये चीज़ें हैं, ठीक है। 7692 पोस्ट के लिए ये वैकेंसी आई हुई है। अब आप ध्यान से देखो तो आपको ये भी देखने को मिलेगा कि क्लर्क वाला कितना है, क्लर्क की सीटें हैं 3325 के लिए, और ऐसा stenographer का देखो, stenographer के लिए है 1562 सीटें। एलिजिबिलिटी की भी डिटेल्स दिए जाएंगे। अभी तो सुनने में आ रहा है कि जैसे peon का जो एग्ज़ाम है या फिर कोर्ट रीडर का है, ये peon के एग्ज़ाम के लिए शायद टेंथ पास आउट मांगा जा रहा है। आगे अभी भी syllabus हिडन है, syllabus के बारे में कोई जानकारी नहीं मिल पाई है। साथ ही साथ हाँ syllabus, लेकिन मैं कुछ आपको आइडिया दूंगा कि लगभग इस जो bihar civil court है क्या किस टाइप के पेपर पूछे जाते हैं, वो मैं आपको आइडिया दूंगा। बाकी बहुत सारी बातें अभी हिडन हैं, अभी syllabus के बारे में कोई जानकारी नहीं है। दूसरी बात ये भी नहीं कि एलिजिबिलिटी का क्राइटेरिया क्या रहेगा, stenographer का क्या हिस्सा रहेगा, सारी बातें आपको आने वाले दिनों में 20 तारीख तक विजुअल हो जाएंगी। तो वैकेंसी आ गई है, अलर्ट मोड पर रहिएगा। एग्ज़ाम का कोई डेट अभी आप देख ही पा रहे होगे, एग्ज़ाम का कोई डेट मेंशन नहीं है, ठीक है। एज पर शेड्यूल्ड जैसा ही रहेगा उस वक्त बता दिया जाएगा, ठीक है। आओ देखते हैं इसका ऑफिशियल नोटिस क्या है। देखो संयोजक केंद्रीकृत चयन और नियुक्ति समिति सह जिला एवं सत्र न्यायाधीश पटना का कार्यालय है, वहाँ से ये अनाउंस्ड हुआ है। देखो ध्यान से कितनी सीटें हैं और क्या-क्या चीज़ें इसमें हैं। क्लर्क की सीटें हैं, stenographer की हैं, कोर्ट रीडर की हैं, चपरासी की हैं, ठीक है। ये वो डेट है जिसमें आपको उससे पहले देखने को मिल गया, लेकिन उससे पहले सच में आ गया है। 20 तारीख से ये फॉर्म शुरू हो जाएगा फिल करना, तो 20 तारीख को ये फॉर्म आप इजीली भर सकते हो सरकारी रिजल्ट पे जाके या कहीं से भी आप भर सकते हो। सेम चीज़ें देखो, यही चीज़ें आपको इंग्लिश मोड में भी मिलेंगी। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मेरा बस बताने का आपको यही मोटो था कि अब इस चैनल पे आपको नोटिफिकेशंस की चीज़ें भी बताई जाएंगी, जो भी वैकेंसी आएंगी इसके बारे में जैसे ही Syllabus मुझे पता चलता है, मैं लेकिन आइडिया जो चूँकि मैंने बोला कि आपको मैं आइडिया दूंगा कि Syllabus का क्या क्राइटेरिया रहा है, तो मैं आपको कुछ Syllabus का बारे में बताता हूँ इस पर, ठीक है। देखो Syllabus क्या इसका है, अभी जो निकल के आ रहा है Syllabus के बारे में, जो प्रीवियस ईयर को एक मानक माना गया है, कहा जा रहा है कि हिंदी के क्वेश्चन आएंगे, ठीक है, हिंदी के क्वेश्चन आएंगे। उस हिंदी के क्वेश्चन की लिमिट बताई गई कि 30 क्वेश्चन रहेंगे। ऐसे ही इंग्लिश के क्वेश्चन की भी इसमें बात हुई है कि इंग्लिश के क्वेश्चन कितने रहेंगे, तो इंग्लिश के भी 30 क्वेश्चन की क्राइटेरिया सेट की गई है। मैथ्स भी इसमें देखो दोस्त, इसमें मैथ्स के बारे में भी बात हुई है कि 25 क्वेश्चन मैथ्स के आएंगे। ऐसा अभी तक लगभग ये 85 क्वेश्चन हो जा रहा है और 15 नंबर का शायद इसमें इंटरव्यू का प्रोसेस है। एवरीथिंग क्लियर हो जाएगा जब हम Syllabus को देखेंगे, ठीक है। फिलहाल इतनी बातें आप ध्यान रखिए, लगभग Syllabus का यही हिस्सा होने वाला है, ठीक है। तो मेरी तरफ से ये जानकारी आपको कैसी लगी, और भी कोई बातें आपको जानना होगा तब भी क्या करिएगा, इस डेट का वेट ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि बहुत सारी बातें ओपन हो जाएंगी इस डेट को, ठीक है, जब आप फॉर्म फिल करने लगोगे। ठीक है दोस्तों, आज की क्लास या आज की वीडियो में इतना ही। कैसा लगा ये वीडियो कमेंट ज़रूर करिएगा, और भी आपकी कोई क्वेरी होगी तो कमेंट बॉक्स में छोड़ दीजिएगा, मैं जल्द से जल्द उसके बारे में सोल्यूशन आपको करके बताऊंगा, ठीक है। Take care, thank you.